एमी जैक्शन ने इंस्ट्राग्राम पर अपना नया लुक शेर किया है इसके बाद से देशी जनता ट्यूटर पर मावली हो गई एमी जैक्शन के लुक को देखकर कुछ लोगों को ओपन हैमर की क्लियर मर्फी की याद आ गई कुछ फैंस को उने देखकर काली जैनर की भी याद आ गई बेस सितंबर बुदुबार को एमी जैक्शन ने सोशल वीडिया पर कुछ तस्वीरे शेर की एक वक्त ऐसा था जब एमी जैक्शन नैशनल क्रश हुआ करती थी अब इनकी तस्वीरों को देखकर फैंस का दिल सौट टुकडों में तूट गया इसी बहाने दोस्तों आज हम जान लेते हैं एमी जैक्शन की सच्चाई वो कहानी जिसके बारे में शाद ही आपको पता होगा आए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों एमी का जन्म इकत्ती हमारी की ट्रेनर हैं एमी की दो बहने हैं एमी जब छोटी थी तब इनके पैरेंट्स का तलाक हो गया था एमी को बच्पन से ही ग्लेमर वर्ल्ड में इंटरेस्ट था और यही वज़़ा थी कि वह पढ़ाई में बहुत ज्यादा कम जोर थे खुद एमी के अनुसार जब व इन्फॉर्म कर दिया तो इनकी मा और इनकी बड़ी बहन ने इसे इसके बॉइफ्रेंट के साथ उसे घर पर रोमैंस करते हुए रंगे हां तो पकड़ा यह बात इन्होंने खोद एक इंटरिव्यू के दौरान बताई थी तब इन्होंने अपनी मदर को बताया कि इनको छूट दे दी लेकिन साथ में यह भी कहा कि पढ़ाई करते रहो इसके बाद में स्टडी करती रही और पढ़ाई करते करते इन्होंने ब्यूटी कॉंटेस्ट में पार्टिसिपेट किया मिस्टीन लिवरपूल मिस्टीन ग्रेट ब्रिटैन और मिस्टीन वर्ल्ड यह तीन लेकिन इन्होंने भारत आने से मना कर दिया क्योंकि इन्हें लगता था कि भारत एक गरीब देश है और यहां के माहल में वो फिट नहीं बैठ पाएंगे लेकिन 2010 में ब्यूटी कांटेश्ट के दौरान ही सौथ के एक फिल्मेकर जिनका नाम है एल विजय इन्होंने इनको देखा और अपनी फिल्म मदरास पटीनम में काम करने का आफ़र दिया इसके बाद एमी ने उस फिल्म में काम करने के लिए एगरी हो गई इसके बाद इसे अगले दो साल तक भारत में कोई काम नहीं मिला लेकिन तमिल फिल्म मदरास पतिनम के बाद ये वापस अपने देश भी नहीं गई उसी समय इनका अफिर सुरजीत टंडन नाम के एक सौट टाइम फिल्म प्रोडूसर के साथ में हुआ था हलाकिन का फिर बहुँ जाना लंबा नहीं चला लेकिन इस अफिर्स के सहारे एमी को फिल्म डेश्ट्री के बारे में थोड़ा बहुत नौलेज हो ही गया था साल 2012 में इससे पहली हिंदी फिल्म मिली फिल्म का नाम था एक दिवाना था और इसमें एमी लीड रूल में थी इसके साथ में थे प्रतिक बबबर इसी फिल्म से एमी ने सुर्जी तंडन को बायबा कर दिया था और प्रतिक बबर के साथ में रिस्ता जोड लिया उस समय प्रतिक और एमी का फिर डश्ट्री में सुर्ख्यों में रहता था लेकिन इनका भी रिस्ता बहुत ज्यादा लंबा नहीं चल पाया उस दोरान एमी ने एक टैटू बनवाय था जिसमें लिखा था मेरा प्यार मेरा लेकिन ये टैटू वाला सीन ऐसे ही जोश-जोश में हो गया था इसमें प्यार की कोई सच्चाई नहीं थी प्रतिक उससमें अपने काम की वज़ा से कम और ड्रक्स लेने को लेकर ज्यादा चर्चा में रहता था ऐसमें प्रतिक को विदेशी लड़की मिली तो वो खुश ह गया था लेकिन आइमी प्रतिक के सारे बॉलीवड को अच्छे से समझने लगी थी इसके बाद आइमी फिल्मी पार्टियों में जाने शुरू करती थी फिल्म डुस्ट्रियों में यह हमेशा से एक रिवाज रहा है कि जब भी कोई नई लड़की इंड़की में कदम रखत और ऐसे भी एमी की आक्टिंग इतनी अच्छी तो नहीं है कि वो इंड़स्ट्री में अपनी आक्टिंग के जरीए एक बड़ा नाम बना सके फिल्मों में इन्होंने तमिल और टेलगू में भी काम किया तीन चार हिंदी फिल्मों में भी काम किया एमी अब बड़ी बड़ी फिल्मे पार्टियों का तो हिस्सा बनने लगी थी और प्राविट पार्टियों में भी इसकी चर्चा होने शुरू हो गई थी वैसे भी हमारे देश में गोरी चमडी को लेकर एक अलग ही क्रेज रहता है ये भी एक कारण है कि विदेशी लड़कियां यहां आते ही बहुत जल्दी फेमस हो जाती है वैल एमी का पूरा फिल्मिक करियर बस नाम मातर का रहा है इधर अफेर्स की बात करें तो एमी अब इंडियन लड़कों पर नहीं बलकि विदेशी लड़कों पर भरुसा करने लगी थी प्रतिक बबबर के बाद एमी का नाम जुड़ा रियान थॉमस के साथ में जो कि एक हॉलिवड एक्टर है साल 2015 में एमी के साथ में एक विवाद हुआ या फिर यू कहें इनका नाम साउट के एक बड़े नेता के साथ में जुड़ा गया उससे में इनके नाम पर कई आर्टिकल भी लिखे गये थे कि एमी नेता के फार्म होस पर एक प्राविट पार्टी के दौरान एक खबते तक रही इसके साथ में कुछ और विदेशी मॉडल भी थी और इस सारी मॉडल्स और एक्टरेस पार्टी में एसकॉर्ट के हैसियस से गई थी जिनका काम सिर्फ निताओं को या यू कहें जो पार्टी में मौजुद था उसे मज़ा देना था एक खबर एक समय बहुत ज्यादा सुर्ख्यां भटूरी थी लेकिन जलती ही मीडिया से गायब करते गए क्योंकि इस केस में जो भी लोग शामिल थे वो बहुत बड़े ना को सब के सामने खुब मारा जिस वजह से एमी को बहुत ज्यादा चोटे आएं इसके बावजूत भी इन्होंने कोई पुलिस केस नहीं किया था एक समय में अपने बॉइफरेंड के साथ में विदेशों में मौच कर रही थी और दूसरी तरफ बॉलिवड में एक्टी थी फ जॉर्ज लगजरी होटेल का मालिक है जॉर्ज जैसा अमीर इंसान जब एमी के हाथ में आया तो उसके साथ लिविन में रहना शुरू कर दिया और नौ महीने में ही एमी ने एक बच्चे को जन्म दिया वो भी बिना शादी किये ये ख़बर भी मीडिया में बहुत सुर्ख डॉलर दियें इसे इंडियन करेंसी में देखा जाए तो लगबग 500 करोड़ रुपए होते हैं एमी के बारे में बात करें तो वह अब अमेरिकन एक्टर एड़ वेस्टविक के साथ में लिवीन में रह रही हैं और बॉल्यूड की लगजरिस पार्टियों में एक्टिव र अच्टर's का टैग लगते ही या फिर मॉडल का टैग लगते ही कीमत चुने लगता है चारूतरफ पैसों का पॉच्छक होने लगता है और एसी एक्टर के जिर्ऋ की प्रौफाइल होती है इसके दम पर विदीशी एक्टर्स को या फिर विदेशी इसेलिबरीटेस को आजimeter से अपने जालने फसालेती हैं क्योंकि इनकी एक प्रोफाइल होती है कि ये इंडिया की सूपर स्टार है एम ये ऐसी अकेली विदेशी लड़की नहीं है ऐसी बहुत सारी है जो अपने नाम के साहरे करूरों कमा रही है तो आज इस वीडियो में बस इतना है